नमस्ते फ्रेंड्स आज हम हमारे कीचन में बनाने जा रहे हैं चूर चूरोटी जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी है आईए इसके लिए हमने कल रात की बची हुई दो ठंडी रोटी जिसको हमने छोटे-छोटे पीसिज में टुकड़े करके रख लिए हैं ठीक है अब हम श इस्तेमाल कर सकते हैं अब हम इसमें थोड़ा तेल डालेंगे रोटी के अनुसार तेल घरम होने पर हम इसमें जीरा हल्दी पाउडर फिर हम इसमें सारी सब्गियां स्टाइब करेंगे राटी शिम्ला में प्यार आली और कलए रख स lähडी कि तो और करने में आते हैं इसके तो प्च्रह सब्गियां कर आपको हसे थेते हैं तो पाहिए हिस्जै उस Tech घजिए पैपनि खिलानिदों दरसा जानी सकते हैं एसे बच्चे खाने से आना काशाए हो लेकिन अगर ऐसे mix करके अपन बच्चों को खिलाएंगे तो बच्चों के पेट में सब्जियां भी जाएगी बच्चों के लिए healthy भी रहेगी अब हम इसमें आपके बच्चे गर तीखा काते हैं तो आप मिर्ची जादा डाल सकते हैं और कम तीखा पसंद करते हैं आप अपन अब हम इसको प्राई करके आधी कटोरी पानी डानी और कुकर बंद करके इनको एक सीटी के अंदर हमारी सब्जियां पक दढ़ी होगे हम इसको आफ कर देंगे और इसको थोड़ा थंडा होगे सब्जियां हमारी पक चुकी है अब हम इन पकी हुई सब्जियों में हमारी चूरी हुई रोटियों को मिक्स कर देंगे बच्चे अलग अलग सब्जी और रोटी खाने में काफी आनागानी करते हैं इसमें बच्चों को सब्जी और रोटी दोनों एक साथ मिल जाएगी अब हम इसको कुछ देर के लिए ऐसे ही ढखके रख देंगे जिससे क्या है यह रोटी और सब्जी दोनों मिक्स हो जाएगी कुछ देर के लिए अब हमारी चूर चूर रोटी पक चुकी है अब हम इसे सब करते हैं वाव देखने में कितने सुन्दर लग रही है बहुत टेस्टी भी लग रही है अब हम इसमें हरा धनिया या पत्ती वाले प्याज उससे हम इसको गार्निस कर सकते हैं लेकिन अभी लॉक्डाउन जी वज़े से घर में उप्लावत नहीं है लेकिन आप इसको इससे गार्निस कर सकते हैं और इसको दही के साथ आप बच्चो को दीजिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी चूर चूर रोटी तो लीजी अब हमारी चूर चूर रोटी द